सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा YouTube channel the front और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन जरूर लीजिए। नमस्कार, the front पे आपका स्वागत है। मैं हूं दीपाली श्रीवास्तव। आज और अभी में देखिए देश दुनिया की बड़ी खबरें। फ्रांस से खरीदे जा रहे लड़ाकू विमान राफेल की तैनाती अंबाला वायुसेना स्टेशन पर की जा रही है। इसको लेकर तैयारियां जोरों शोरों पर चल रही हैं। राफेल की कमान सत्रह गोल्डन एरो स्क्वाड्रन को सौंपी गई है। Air chief marshal B S Dhanoa Kargil युद्ध के समय इस स्क्वाड्रन के कमांडिंग ऑफिसर रह चुके हैं। गृह मंत्रालय ने उन्नीस सौ चौरासी के सिख विरोधी दंगों से जुड़े सात मामलों को दोबारा खोलने की इजाजत दे दी है। पिछले साल अकाली दल के मनजिंदर सिंह सिरसा ने गृह मंत्रालय से केस दोबारा खोलने की अपील की थी। इससे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ की मुश्किलें बढ़ सकती हैं, क्योंकि जिस एफ I R की फाइलें दोबारा खोलने की इजाजत दी गई है उसमें कमलनाथ के खिलाफ भी आरोप हैं। कश्मीर को लेकर पाकिस्तान आज संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में एक सौ पंद्रह पन्नों का डोजियर जमा करने जा रहा है। इस बीच कांग्रेस नेता शशि थरूर का एक बयान आया है। उन्होंने कहा है कि भले ही विपक्ष का काम सरकार की आलोचना करना है, लेकिन देश के बाहर देश के हित के लिए सभी विपक्षियों को सरकार के साथ खड़े होने की जरूरत है। जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटाए जाने के बाद आतंकियों के खिलाफ सबसे बड़ी कार्रवाई हुई है। यहां सोमवार को सोपोर इलाके से पुलिस ने लश्कर ए तैयबा के आठ आतंकियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस को खबर मिली थी कि ये आतंकी दुकानदारों को दुकानें ना खोलने के लिए धमका रहे थे। अमेरिका से मेडिकल ट्रीटमेंट करवाने के बाद ऋषि कपूर भारत वापस लौट आए हैं। उन्होंने Twitter पर अपनी खुशी का इजहार करते हुए लिखा, सभी का शुक्रिया। उनतीस सितंबर दो हज़ार अठारह को ऋषि कपूर ने ट्वीट के जरिए ही लोगों को बताया था कि कुछ मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए वे अमेरिका जा रहे हैं। उनके आने की खुशी में बॉलीवुड के कई सेलिब्रिटीज ने ट्वीट करके खुशी जाहिर की है। ये थी अब तक की बड़ी खबरें। देश दुनिया के बाकी बड़े मुद्दों पर हमारे एक्सपर्ट्स की राय जानने के लिए देखते रहिए the front.
Subscribe कर लीजिए हमारा YouTube channel the front और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन जरूर लीजिए।